तो आज की जो वीडियो है इस वीडियो में हम देखने वाले हैं वही जो हम यहाँ पे कवर कर रहे थे pharmaceutics D Pharm first year में। तो यहाँ पे देखिए लास्ट की जो वीडियो थी उसमें हमने कवर करा था Pharmacy एज ए करियर, तो आपने उस वीडियो को देख सकते हैं। एंड आज जो हम देखने वाले हैं वो है Pharmacopoeia, नेक्स्ट टॉपिक आपका। तो यहाँ पे ना अलग अलग Pharmacopoeia आपकी दी हुई है, जैसे कि Indian Pharmacopoeia IP, British Pharmacopoeia, United State Pharmacopoeia, National formulary और Extra Pharmcopoeia. यहाँ पे स्पेशली पूछा है Indian Pharmacopoeia के Salient feature, क्योंकि आप इंडिया में हैं तो इसके बारे में जानना बहुत जरूरी है। तो आज की जो वीडियो है इस वीडियो में हम देखने वाले हैं Indian Pharmacopoeia क्या है, उसके Salient feature क्या है, अलग अलग उसके एडिशन वगैरह। नेक्स्ट में हम इसको कवर ही कर देंगे, BP, USP, NF और एक्स्ट्रा को एक साथ कवर, ठीक है, देखते हैं इसमें। एंड बाकी जो आगे के जो लेक्चर्स हैं ना वो हमने ना ऑलरेडी कवर कर सकते हैं, अपने हमारे बैच को ज्वाइन कर सकते हैं Pharmacy wala app को डाउनलोड करके। आप जैसे वहाँ पे ज्वाइन करोगे आपको यहाँ पे सारे सब्जेक्ट के लेक्चर्स, पीडीएफ नोट्स वगैरह, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बुक्स की पीडीएफ वगैरह आपको वहाँ पे मिल जाएंगी, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। अब बाकी देखिए देखते हैं इसके बारे में, और उससे पहले मैं आपको बता दूं कि मेरा नाम है Shahruddin Khan और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल Pharmacy wala। तो बात करते हैं कि Pharmacopoeia क्या है। देखिए Pharmacopoeia को मैं सिंपली बताऊं ना कि ये बुक होती है, दिमाग में रख लेना, ये हमारी एक बुक है जो कि रेफरेंस बुक है, यानी कि उसमें ना मेडिसिन की इन्फॉर्मेशन लिखी है। कोई भी मेडिसिन कैसे बनेगी, उसकी कितनी डोज देनी है, उसकी टेस्टिंग के लिए कौन कौन से मेथड होते हैं, है ना, उसके अगर आपने उसको स्टोर करना है तो कहाँ पे स्टोर करना होगा, तो ये सारी जो इन्फॉर्मेशन है एक स्टैंडर्ड बुक में लिखी रहती है, जो कि हर एक कंट्री की एक अलग अलग बुक होती है, उसी को हम बोलते हैं Pharmacopoeia. और सिंपली देखिए मैं आपको समझाऊं, जैसे कि आप इंडिया में रह रहे हैं तो यहाँ पे ना संविधान को फॉलो करना होता है, जिसमें सारी इन्फॉर्मेशन ये लिखा है कि भाई कैसे किसको रहना है, क्या रूल्स रेगुलेशंस वगैरह है। सेम ऐसे ही मेडिसिन से रिलेटेड हर एक देश में एक बुक रहती है, स्टैंडर्ड बुक, जिसको हम Pharmacopoeia बोलते हैं। इसको मैं अभी आपको बाकायदा दिखाऊंगा, जो कि आपकी लाइब्रेरी भी, जो कॉलेज की लाइब्रेरी, वहां पे भी आपको मिल जाएगी। तो देखिए यहाँ पे सिंपली मैं अगर वर्ड को ब्रेक करके बताऊं, यहाँ पे फार्माको प्लस पोइया, फार्माको जो वर्ड है, फार्मा कौन सा आया है जो कि ग्रीक वर्ड है, उसका मतलब होता है ड्रग और मेडिसिन, ये आप पढ़ करके आ रहे हैं बार बार। एंड पोइया जो है ना ये भी ग्रीक वर्ड से आया है, जिसका मतलब होता है टू मेक और टू क्रिएट, ठीक है। आपने रटना बिल्कुल नहीं, बस वर्ड को ब्रेक करना है। अब सिंपल समझो, इसको ना जोड़ दीजिए कि Pharmacopoeia is an official reference book that makes और एस्टेब्लिश स्टैंडर्ड्स फॉर ड्रग। मतलब बेसिकली ये क्रिएट करती है या रखती है किसके स्टैंडर्ड, ड्रग को बनाने के लिए, टू मेक ड्रग। समझ आ गया? यानी कि एक ऐसी बुक जिसमें स्टैंडर्ड्स लिखे होते हैं कि कोई भी ड्रग कैसे बननी है, कितनी डोज देनी है, कहाँ पे स्टोर करना है, कैसे टेस्टिंग करनी है, ये सारी चीजें, ये होगी आपकी Pharmacopoeia, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे सिंपल वही बात लिखी, क्या क्या इन्फॉर्मेशन इसके अंदर होती है। लिखा है कि Pharmacopoeia contains detailed information about medicine. इसमें बेसिकली क्या होता है, ड्रग का नेम लिखा रहता है, उसके फिजिकल केमिकल कैरेक्टरिस्टिक यानी कि प्रॉपर्टी लिखी रहती है, उसके बनाने के मेथड लिखे रहते हैं, क्वालिटी को चेक करने के लिए क्वालिटी के स्टैंडर्ड क्या होते हैं वो लिखे रहते हैं, टेस्टिंग के मेथड यहाँ पे लिखे रहते हैं, कैसे टेस्ट करना है, क्या डोसेस फॉर्म है, मतलब कि इंजेक्शन है, टैबलेट है, क्या है, किस किस फॉर्म में अवेलेबल है, वो भी लिखा रहता है। स्टोरेज कंडीशंस कहाँ पे स्टोर करना है वो लिखा रहता है। एंड लेबलिंग कैसे करना है, लेबलिंग का मतलब है जिसके प्रोडक्ट को कवर जो किया जाता है ना, तो कवर करने के बाद उस पर इन्फॉर्मेशन लिखनी होती है ना, जैसे पैरासिटामोल इतने एमजी है, एक्सिपिएंट ये वाला इतने एमजी है, पानी इतने एमजी है, या इस तरीके से लिखा होता है उसको हम लेबलिंग बोलते हैं। तो सारी इन्फॉर्मेशन ये लिखी रहती है और उसी हम बुक को बोलते हैं Pharmacopoeia. और जो Pharmacopoeia इंडिया के अंदर है उसको हम बोलेंगे IP यानी कि Indian Pharmcopoeia. जो ब्रिटिश में है उसको British Pharmacopoeia, जो यूनाइटेड स्टेट में है उसको हम United State Pharmcopoeia बोलेंगे। तो जो आपके सिलेबस में है वो आपने यहाँ पे पढ़ना है। बाकी देखिए यहाँ पे हिंदी में लिखा हुआ है, अगर आपको क्लियर नहीं हुआ हो तो सिंपली पढ़ो कि Pharmacopoeia एक ऐसी किताब है जिसमें सभी मेडिसिन के स्टैंडर्ड्स, उनके नेम, उनकी डोसेज फॉर्म, उनके बनाने की मेथड, उनके टेस्टिंग के मेथड, स्टोरेज कंडीशन, सही डोज एंड यूज करने की डिटेल लिखी रहती है। उसी बुक को हम यहाँ पे Pharmacopoeia बोलते हैं। समझ आ गया। बाकी देखो यहाँ पे इनकी ना मैं आपको इमेज दिखा देता हूँ कि किस तरीके से होता है। जिसके एग्जांपल यहाँ पे लिखे Indian Pharmacopoeia. आप यहाँ पे देखोगे यह है Indian Pharmacopoeia. ये इतनी बड़ी बड़ी सी देखो चार बुक आपको दिख रही है, वन टू थ्री फोर। तो ये जो है ना इसका 2018 का एडिशन है, मतलब इनके ना हर बार चार पांच साल के बाद एडिशन बदलते हैं, मतलब न्यू एडिशन आता है और उसमें भी अलग अलग वॉल्यूम होते हैं। जैसे कि एक बुक है तो इसको एक वॉल्यूम बोलेंगे, जैसे कि volume one, volume two, volume three, volume four, ये इस तरीके से वॉल्यूम होते हैं, है ना, पार्ट को वॉल्यूम बोलते हैं। तो ये 2018 की Indian Pharmacopoeia है। ये यहाँ पे 2018 की ही British Pharmacopoeia है, जिसमें आप देखोगे पांच वॉल्यूम है, one two three four five six volume है इसके, है ना। तो अलग अलग कंट्री में अलग अलग फॉलो की जाती हैं। बाकी यहाँ पे आप देखोगे ये आपकी यूनाइटेड स्टेट की है जो कि 2020 की है। तो इस तरीके से आपको समझ आया। एंड बाकी देखिए आपने ना कई सारी मेडिसिन देखी होंगी, टैबलेट वगैरह, जिसको मैं आपको स्क्रीन पे दिखाऊंगा। तो यहाँ पे आपने जैसे कि ये नजर आ रहा है ना, आपको IP नजर आ रहा है, सिट्राजीन के साथ ये IP नजर आ रहा है, मतलब कि ये जो सिट्राजीन है वो Indian Pharmacopoeia को फॉलो करके बनाई गई है, है ना। तो इंडिया के अंदर मोस्टली IP वाली बेची जाती है मेडिसिन, ऐसे नहीं कि यूनाइटेड स्टेट वाली नहीं मिलती या ब्रिटिश वाली नहीं मिलती, वो भी मिलती है, पर मोस्टली इंडिया में IP वाली ही मिलेंगी। तो ये इसी वजह से लिखा है क्योंकि वो इस बुक को फॉलो करके बनाई गई है। अब सेकंड आप देखोगे British Pharmacopoeia के यहाँ पे BP आपको लिखा मिल रहा है एंड एक आपका USP pharmacopoeia, United State pharmacopoeia को फॉलो करके बनाई है। तो ये एक बुक है स्टैंडर्ड बुक जो कि मेडिसिन इसी को फॉलो करके बनाई जाती है। अब मैं आपको देखिए यहाँ पे ना दिखाता हूँ, मैंने अपने यहाँ पे कॉलेज में गया और लाइब्रेरी में मैंने चेक करा ना, वहां पे देखो सारी Pharmacopoeia है। जिसके सबसे पहला है ये 2018 की Pharmacopoeia, इसके अलग अलग वॉल्यूम आपको नजर आ रहे हैं और ये अभी आपकी लेटेस्ट है 2022 वाली जो आपको दिख रही है। एंड इसके अलावा आप यहाँ पे देखोगे ऊपर जो आपको नजर आ रहा है ये 2014 की Pharmacopoeia है और इसके अलावा भी अलग अलग वॉल्यूम है, साथ के साथ यहाँ पे 2018 की भी है और उन्नीस सौ छियानवे की भी है। मतलब इनके ना अलग अलग एडिशन आते हैं चार पांच साल बाद। Then इस साइड में आप देखोगे ये आपकी British Pharmacopoeia है जो कि 2011 में इसके अलग अलग पांच वॉल्यूम है। फिर इसके अलावा ऊपर आप जो देखोगे ये है आपकी BP 2005 की, तो ये इस तरीके से आपको दिख रहा है। बाकी जो साइड में जो आपको नजर आ रही है छोटी छोटी सी ये जो है ये आपकी ना इंटरनेशनल Pharmacopoeia है, मतलब जो इंटरनेशनली भी फॉलो की जाती हैं। तो आपको ये दिख रहा है सारा, अपना अपनी लाइब्रेरी में भी जाके चेक कर सकते हैं कि कैसे ये सारी होती हैं और इसमें क्या क्या इन्फॉर्मेशन लिखी रहती है। अभी देखिए हमने ना इंट्रो देखा है कि आखिर Pharmacopoeia क्या होती है, उसका इंट्रोडक्शन वगैरह। अब हम बात करते हैं यहाँ पे स्पेशली Indian Pharmacopoeia की डिटेल के बारे में, जो कि क्वेश्चन भी आपका बनता है। और उसके सैलिएंट, सैलिएंट का मतलब होता है मुख्य क्या फीचर है उसके अंदर, उसके अंदर मुख्य क्या बातें हैं, क्या खासियत है, वो भी आपने यहाँ पे बतानी है। देखते हैं इसके बारे में। तो यहाँ पे देखिए हेडिंग सिंपल लिखी हुई है Indian Pharmacopoeia, शॉर्ट में हम इसको IP बोलते हैं। तो आप सिंपली ऐसे बोल सकते हैं ऑफिशियल रेफरेंस बुक जो कि इंडिया में रहती है और उसमें मेडिसिन की इंफॉर्मेशन रहती है, उसी को हम Indian Pharmacopoeia बोलेंगे। तो Indian Pharmacopoeia क्या है, एक ऑफिशियल रेफरेंस बुक है that provide standards for drugs and medicine in India. India के अंदर वो सारी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करती है कि कैसे कौन सी मेडिसिन बननी है, कैसे स्टोर करनी है, क्या क्वालिटी स्टैंडर्ड रहेंगे, कैसे उसकी टेस्टिंग करनी है। तो सारी इन्फॉर्मेशन इंडिया के अंदर इसी को फॉलो करके चेक करी जाती है। समझ गए। यहाँ पे देखोगे आपको मैंने दिखा रहा है कि इसके ना अलग अलग एडिशन है। मैंने बोला जिसकी चार पांच साल के बाद न्यू एडिशन आता है, जिसकी उन्नीस सौ छियानवे का है, ये दो हज़ार सात का है, दो हज़ार दस का है, दो हज़ार चौदह का है, दो हज़ार अठारह का है। अभी जो लेटेस्ट जो आपका करंटली जो चल रहा है ना वो दो हज़ार बाईस का चल रहा है। अभी मैं आपको आगे दिखाऊंगा। बाकी ना मैं आपको इसके बारे में दिखाता हूँ कि आखिर इसमें क्या लिखा रहता है। तो देखिए जैसे कि मैं आपको दिखा रहा हूँ ना, ये वही है जिसकी कॉलेज में मैं गया। तो यहाँ पे अलग अलग आपको नजर आ रहा है। ये ना दो हज़ार बाईस का लेटेस्ट है, इसके चार वॉल्यूम है, है ना, आप देख सकते हैं। और आप अगर आप ये नोटिस करोगे तो ये जो है पब्लिश की गई है Indian Pharmacopoeia कमीशन के द्वारा, जिसका जो ऑफिस जो है ना वो गाजियाबाद में है, उत्तर प्रदेश में। तो ये भी आपने याद रखना होगा। एंड इसमें देखिए ना मैं आपको अब बताता हूँ कि आखिर इसमें क्या डिटेल रखी रहती है। जैसे आप ये देख रहे हैं ना सिट्राजीन है, सिट्राजीन में स्पेशली उसकी सारी बातें लिखी हैं कि उसका नेम क्या है, उसकी क्या फॉर्म रहती है, क्या टेस्टिंग मेथड है, क्या क्वालिटी स्टैंडर्ड होते हैं। इसके अलावा यहाँ पे कैसे उनकी टेस्टिंग की जाती है, कहाँ पे स्टोर करना है, क्या डोज रहेगी, क्या डोसेज फॉर्म रहेगी, है ना, कहाँ कहाँ वो इंटरेक्ट कर सकती है, किसके साथ नहीं देना है, मतलब सारी इन्फॉर्मेशन उसकी लिखी है। और एक ड्रग की जो सारी इंफॉर्मेशन होती है ना, इसी को हम बोलते हैं मोनोग्राफ। ध्यान रखना, अभी एक टर्म आएगी बाद में, मोनोग्राफ। मैं भी आपको बताऊंगा कि मोनोग्राफ क्या है। मतलब किसी भी एक मेडिसिन के बारे में फुल डिटेल लिखे रहना, किसमें, Indian Pharmacopoeia में या British Pharmacopoeia में, उसको हम मोनोग्राफ बोलते हैं। तो समझ आ गया। एंड इसके अलावा देखिए आपको जो नजर आ रहा है ये दो हज़ार अठारह का है, जिसमें फोर वॉल्यूम है और इसके साथ में डीवीडी भी आती है। डीवीडी आप देखे होंगे ना, जब पुराने जमाने में जो कैसेट्स टाइप आती थी, जैसे गाने भी चलते थे, आपकी वीडियो भी चलती थी, तो वो डीवीडी के साथ भी आती है। अब मैं अभी आपको ना डिटेल में यहाँ पे बताता हूँ कि इसकी सारी बातें, जैसे कि यहाँ पे अब आपको नजर आ रहा है the main object of IP is to ensure the quality, safety and efficacy of medicine. इसका जो मेन एम क्या है IP का, कि जो भी मेडिसिन इंडिया में बन रही है वो क्वालिटी वाली बने, वो सेफ बने, वो इफेक्टिव बने। इसका मेन एम यही है। मतलब आम जनता को फायदा हो, ये इसका एम है। सेकंड की ये IP जो है पब्लिश किसके द्वारा की जाती है, मैंने अभी आपको दिखाया Indian Pharmacopoeia कमीशन के द्वारा पब्लिश की जाती है। और इसका जो हेड ऑफिस है वो कहाँ पे लोकेटेड है, गाजियाबाद उत्तर प्रदेश इंडिया के अंदर, समझ गए। एंड इसका बाद देखिए हम बात करते हैं हिस्ट्री एंड डेवलपमेंट, मतलब कैसे इसकी हिस्ट्री रही है और ये कैसे इसको डेवलप किया गया सबसे पहले Pharmacopoeia को। तो देखिए बात करते हैं इसमें, तो देखिए जब हम गुलाम थे, मतलब ब्रिटिश का शासन था, तो उस टाइम पे ना Indian Pharmacopoeia नहीं थी, तो British Pharmacopoeia ही फॉलो की जाती थी। तो स्टार्टिंग में लिखना है before independence British pharmacopoeia was used in India, इतना आप लिख सकते हैं। उसके बाद देखिए इन 1946, मतलब अभी भी देश आजाद नहीं है, उससे एक साल पहले की बात है, the government of India publish the Indian pharmacopoeia list as a supplement to British pharmacopoeia. British pharmacopoeia जब फॉलो की जाती थी ना, तो 1946 में जो गवर्नमेंट थी, मतलब कुछ तो कंट्रोल रहा ही होगा अपने इंडिया पर, तो उस टाइम पे जो थी इंडियन गवर्नमेंट, तो उन्होंने एक Indian Pharmacopoeia लिस्ट बनाई मेडिसिन की, और उसको ना British Pharmacopoeia के साथ ही पीछे से यानी कि एज ए सप्लीमेंट पब्लिश किया उसी के साथ। एंड ये जो Pharmacopoeia जो लिस्ट बनाई थी, ये एक पूरी उन्होंने कमेटी थी, नो मेंबर की कमेटी थी। यहाँ पे लिखा है Indian pharmacopoeia list prepared by a committee under chairmanship of, uh, sir Ramnath Chopra. तो इनके अंडर, इनकी चेयरमैनशिप के अंडर एक कमेटी बनाई गई थी, इसमें 9 अदर मेंबर भी थे, यानी कि टोटल 10 मेंबर थे जिन्होंने इस लिस्ट को बनाया था और इस लिस्ट को सबसे पहले British Pharmacopoeia के साथ पब्लिश किया गया था, ठीक है। बाकी उसके बाद फिर आया 1947, तो हमारा देश आजादी हो गया। फिर 1948 में क्या हुआ, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया थी उसने एक पूरी कमेटी अपॉइंट करी ताकि वो IP यानी कि Indian Pharmacopoeia को बनाए। और इसका जो कार्यकाल था, टेन्योर जो था इस कमेटी को 5 साल था, और इन्होंने काफी मेहनत करी। 1948 में बनी और कम से कम यहाँ पे, अ, 6-7 साल बाद सबसे पहले इसका फर्स्ट एडिशन यहाँ पे पब्लिश हुआ Indian Pharmacopoeia का। तो यहाँ पे लिखा है 1955 में, ये आपने ध्यान रखना है, 1955, 1955, इसमें Pharmacopoeia जो थी Indian Pharmacopoeia, वो in the chairmanship of, under the chairmanship of doctor B N Ghosh, इनकी चेयरमैनशिप में सबसे पहले Indian Pharmacopoeia पब्लिश हुई। ये फर्स्ट एडिशन था। समझ गई, थोड़ी सी इसकी हिस्ट्री इस तरीके से लिखनी है। अब बात करते हैं इसके देखिए एडिशन, जैसे मैंने अभी आपको दिखाई भी थी वीडियो में भी और मैंने यहाँ पे आपको इमेज में भी दिखा रखे हैं कि इसके अलग अलग एडिशन आते हैं, जैसे कि यहाँ पे 96 में है, 7 का, 10 का, 14 का, 18 का, करंटली 22 का चल रहा है। तो ये इसके एडिशन है जो कि 4-5 साल के बाद पर आते हैं। तो यहाँ पे देखिए स्टार्टिंग तो 1955 से हुई, फर्स्ट एडिशन आया जिसका एक ही वॉल्यूम था, वॉल्यूम मतलब मैंने बोल ही दिया था, एक ही पार्ट था इसका। और इसका जो सप्लीमेंट था वो 1960 में आया। सप्लीमेंट किसको बोलते हैं, जैसे कि 1955 में ये हुआ तो ये सप्लीमेंट 1960 में आया, यानी कि ऑलमोस्ट 5 साल बाद ना इसमें और भी ड्रग की इंफॉर्मेशन ऐड करी गई और एक बड़ा अपडेट लाया गया, मतलब न्यू एडिशन नहीं आया बल्कि उसी के साथ एक दूसरी साथ में बुक पब्लिश करी गई, आप ये समझ सकते हैं, जिसको यहाँ पे सप्लीमेंट बोल रहे हैं। तो इसका सप्लीमेंट कब आया था, 1960 में। सेकंड है यहाँ पे, अ, सेकंड एडिशन वो आया था 1966 में, इसका भी एक ही वॉल्यूम था और इसका सप्लीमेंट 1975 में आया। देखो इतने इतने दिनों बाद आ रहा था, स्टार्टिंग में ऐसा ही हुआ था। इसके बाद देखिए थर्ड एडिशन है जो कि 1985 में आया था, इसके लिए 2 वॉल्यूम हो गए थे, दो अलग अलग बुक थी बड़ी बड़ी, जिसके बाद में अडेंडम भी हुए। अडेंडम आया, अडेंडम उन्नीस में और उन्नीस सौ इक्यानवे में आया। अभी एडेंडम क्या है? देखो एडेंडम होता है, कुछ एरर हो जाते हैं, कुछ मिस्टेक हो जाती है, थोड़ा बहुत जो अपडेट होता है तो उसमें देखिए बार बार तो एडिशन नहीं लाए जाते, तो थोड़े से चेंजेस करके दोबारा से उसको पब्लिश करना होता है, तो उसको हम बोलते हैं एडेंडम। ठीक है, अभी मैं इनको देखिए कंफ्यूजन अगर आपको हो रहा हो तो मैं क्लियर कर दूं। सप्लीमेंट क्या है? सप्लीमेंट लिखा है big update with lots of new information, एक बड़ा अपडेट है और इसमें और भी न्यू मेडिसिन की इन्फॉर्मेशन ऐड करी जाती है जो Pharmacopoeia बुक पहले से पब्लिश है उसी के साथ एक्स्ट्रा एक और पब्लिश की जाती है साइड में ही, उसको हम बोलते हैं सप्लीमेंट। एडेंडम क्या है? Small update with few correction, मतलब जो पुरानी जो बुक है ना उसमें ही कुछ चेंजेस, कुछ करेक्शन किए जाते हैं, थोड़ा अपडेट किया जाता है, कुछ माइनर एरर को यहाँ पे चेंज किया जाता है, फिक्स किया जाता है, उसको हम एडेंडम बोलते हैं। तो जो एडिशन आते हैं उनमें कुछ एरर हो जाती है तो उनको हम ठीक करने के लिए एडेंडम यूज करते हैं ना, थोड़ा उसमें चेंजेस करने के लिए, थोड़ा अपडेट लाने के लिए। बाकी अगर कुछ चीज छूट गई है ज्यादा तो फिर सप्लीमेंट आते हैं उनके। तो इस तरीके से थर्ड एडिशन है ये आपका। फिर अब फोर्थ एडिशन उन्नीस सौ छियानवे में आया, जो मैंने अभी आपको दिखाया भी था। तो यहाँ पे इसके ना दो वॉल्यूम थे और एडेंडम इसका दो हज़ार और दो हज़ार तीन में आया, और एक वेटरनरी सप्लीमेंट आया इसका दो हज़ार में ही। वेटरनरी बोले तो मतलब इसमें जो है एनिमल से रिलेटेड भी मेडिसिन की इन्फॉर्मेशन ऐड की गई, इंक्लूड की गई। अब नेक्स्ट आया आपका फिफ्थ एडिशन दो हज़ार सात में। अब देखो ये तो पूरी लिस्ट मैंने यहाँ पे दिखाई रखी है, उन्नीस सौ छियानवे का था, फिर दो हज़ार सात का आया, दो हज़ार दस का आया, दो हज़ार चौदह का आया, दो हज़ार अठारह का आया। देखो ये सात का है, इसमें ना तीन वॉल्यूम है, तीन अलग अलग बुक थी इसमें। इसका एडेंडम दो हज़ार आठ में आया। सिक्स्थ एडिशन दो हज़ार दस में, जिसके तीन वॉल्यूम थे, और इसमें देखिए एडेंडम आया इसका दो हज़ार बारह में। अब फिर नेक्स्ट आपका सेवन्थ एडिशन जो कि डीवीडी के साथ आया था, ये इंटरेस्टिंग चीज रही यहाँ पे, इसके चार वॉल्यूम आए थे, यानी कि चार बड़ी बड़ी सी बुक थी, और इसका एडेंडम दो हज़ार पंद्रह और सोलह में आया। अभी डीवीडी क्या है आपको याद आ रहा होगा, जैसे कि मैं थोड़ा यहाँ पे दिखा दूं, ये दो हज़ार अठारह का है, इसमें चार वॉल्यूम है, वन टू थ्री फोर, एंड ये ऊपर जो दिख रहा है ना कैसे टाइप है, डीवीडी होती है ना, जैसे गाने चलाते थे पुराने टाइम पे, वीडियो चलती थी, फिल्में भी ऐसे चलती थी, तो इस टाइप से ना एक डिजिटल फॉर्म में भी ये Pharmacopoeia आती थी, जिसपे आप देख सकते थे सामने से, या फिर आप उसको ना एक डॉक्यूमेंट फॉर्म में प्रिंट भी वगैरह करा सकते थे। तो इस फॉर्म में भी आपकी ये Pharmacopoeia आई दो हज़ार चौदह वाली। ठीक है, ऐसे ही सेम दो हज़ार अठारह वाली भी आई, जो मैं अभी आपको दिखाई रहा था इमेज में, ये दो हज़ार अठारह वाली ही Pharmacopoeia है डीवीडी के साथ में, और इसके ना चार वॉल्यूम है, यानी कि आपको दिख रही थी अभी चार बड़ी बड़ी सी बुक थी, जिसका एडेंडम दो हज़ार इक्कीस में आया था। अभी जो करंटली जो चल रहा है ना हमारे Indian Pharmacopoeia का लेटेस्ट एडिशन, वो है नाइन्थ एडिशन दो हज़ार बाईस का, जिसके चार वॉल्यूम है, और अभी इसमें कोई भी एडेंडम या सप्लीमेंट वगैरह नहीं आया है। तो यहाँ पे अभी आपको दिखेगा ये दो हज़ार बाईस का है, वन टू थ्री फोर, ये इस तरीके से मैंने अभी आपको वीडियो भी दिखाई थी, वहाँ पे चार अलग अलग आपको नजर आ रही थी। तो देखो बुक में भी आपको नहीं मिलेगा, लेटेस्ट आपको दो हज़ार चौदह वाले या अठारह वाला ही मिलेगा। मैं अभी करंटली रिसर्च करके सारा कुछ आपको ये इंक्लूड कर रहा हूँ।
अब देखो मैंने वही बता दिया सप्लीमेंट एडेंडम क्या है, आपको समझ आ गया होगा। अब हमने देखना है क्या सैलिएंट फीचर होते हैं IP के, इसके क्या मुख्य फीचर है Indian Pharmacopoeia के। तो देखिए सबसे पहला है मोनोग्राफ। Indian Pharmacopoeia में मोनोग्राफ लिखे हुए हैं। मोनोग्राफ देखो मैंने बोला था अभी थोड़ी देर पहले कि याद रखना इस टर्म को, मतलब हर एक पर्टिकुलर ड्रग के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन लिखी रहना, वो क्या है, वो किस नेम से आती है, उसका आ, कैसे उसको बनाते हैं, कहाँ पे स्टोर करते हैं, कैसे उसकी लेबलिंग करनी है, मतलब क्या क्या सारी रिक्वायरमेंट है, पर्टिकुलर ड्रग के बारे में लिखा रहता है, उसको हम मोनोग्राफ बोलते हैं। अगर हम वर्ड को ब्रेक करें मोनो प्लस ग्राफ, मोनो का मतलब होता है सिंगल, ध्यान रखना मोनो सिंगल, ग्राफ का मतलब होता है उसका डिस्क्रिप्शन या डिटेल, मतलब एक सिंगल सिंगल मेडिसिन के डिस्क्रिप्शन लिखे रहते हैं किसमें, Indian Pharmacopoeia में, जिसको हम बोलते हैं मोनोग्राफ। तो ये इसका एक मेन फीचर हो गया। दूसरा है टेस्टिंग मेथड, लिखे हैं सभी की सभी मेडिसिन के जो भी Indian Pharmacopoeia में है, लिखा है testing method for checking quality, purity and strength of the medicine, ठीक है। नेक्स्ट है IP also include Ayurvedic and herbal medicine. जो हमारी Indian Pharmacopoeia है ना, उसमें ऐसा नहीं कि एलोपैथिक ही मेडिसिन है, उसमें आपकी आयुर्वेदिक और हर्बल मेडिसिन की भी इंफॉर्मेशन है। अब इसमें देखिए नेक्स्ट है यहाँ पे harmonization with international standard such as BP यानी कि British Pharmacopoeia, USP United State Pharmacopoeia यानी यूरोपियन Pharmacopoeia. यहाँ पे ये मोस्ट इंपोर्टेंट चीज है कि जो हमारी जो Indian Pharmacopoeia है ना, वो और भी जो अदर जो इंटरनेशनल आपकी हैं जैसे कि British Pharmacopoeia, United State Pharmacopoeia, तो उनको फॉलो करके वो बनाई है। फॉलो मतलब उनके अनुरूप बनाई है, उसको उनके साथ हार्मोनाइजेशन है। मतलब सपोज अगर हमारे इंडिया में कोई मेडिसिन बन रही है IP को फॉलो करके, तो वो इंटरनेशनली भी एक्सेप्ट हो, तो हमने इनके साथ मिलजुल के उनके अनुरूप ही Indian Pharmacopoeia को बनाया है, ठीक है, ताकि कुछ भी यहाँ पे दिक्कत ना हो। नेक्स्ट हमारा अपडेट होती है रेगुलरली। अब तो करंटली पाँच छह साल में ही आ जाता है, पहले दस दस बारह बारह साल भी लग रहे थे। एंड लिखा है it provides guidelines of GMP. ये जीएमपी की भी गाइडलाइन प्रोवाइड करती है। जीएमपी क्या होता है, मतलब कैसे मेडिसिन बनानी है, क्या रिक्वायरमेंट है, कैसे प्लांट होना चाहिए, कैसे फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री बनी होनी चाहिए, वो सारी चीजें भी यहाँ पे बताई जाती है। लास्ट में है it also available in digital format, DVD format में भी आती है, करंटली ये आपका प्रिंटेबल फॉर्मेट में भी आती है, पीडीएफ टाइप में, या इसका अलग फॉर्मेट रहता है। तो ये जो है इसके न्यू क्या है फीचर है। तो ये इसके सैलिएंट फीचर हो गए। तो अभी जो आपने देखा है वो पूरा देखा है कि आखिर क्या है Pharmacopoeia. आपको मैंने इमेजेस दिखाई, वीडियो दिखाई, आपको क्लियर हो गया होगा। बिल्कुल भी रटना नहीं है, बस आप सामने जाके अपनी लाइब्रेरी में भी चेक कर लेना तो और अच्छे से आपको क्लियर होगा। बाकी इसके हमने Indian Pharmacopoeia को डिटेल में देखा है, उसका सैलिएंट फीचर, उसकी हिस्ट्री वगैरह देख लिया, एडिशन वगैरह। नेक्स्ट में हम इसको कवर ही कर देंगे, ये आपका कवर हो जाएगा चैप्टर वन। तो मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में। बाकी आप हमारे बैच को ज्वाइन कर सकते हैं Pharmacy wala app से, एंड लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you, have a nice day.